How to view psd file thumbnail. अगर आप फोटोशॉप का यूज करते हैं और आपकी PSD file कुछ इस तरह की दिखाई दे रही है, यानी कि उसका थंबनेल नहीं दिखाई दे रहा है, तो मेरा आज का वीडियो आप लोगों के लिए आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरह बहुत ही आराम से इन PSD file का व्यू देख सकते हैं। तो चलिए पूरी जानकारी के लिए शुरू करते हैं अपना वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बोलना चाहूँगा, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरा चैनल जरूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि मैं अपने चैनल पर आप सभी लोगों के लिए ऐसे ही यूजफुल वीडियो लाता रहता हूँ जो आप सभी लोगों के लिए काफ़ी काम के साबित होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक। जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ मेरी कुछ PSD फाइलें हैं जिसका मुझे थंबनेल नहीं दिखाई दे रहा। अगर आप फोटोशॉप का 7 वर्जन यूज करते तो आपको थंबनेल दिखाई देता है, लेकिन अगर फोटो 7 से ऊपर आप कोई भी वर्जन यूज करते तो आपको PSD file का थंबनेल नहीं दिखाई देता और आप नॉर्मली डबल क्लिक करके इस PSD file को फोटोशॉप में ओपन करके देखते हैं। तो ऐसे में हमारा काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है। तो हम इस PSD file का थंबनेल कैसे देखें, तो इसके लिए आपको एक सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ेगी। वो सॉफ्टवेयर आपको मेरी वेबसाइट है hinditechguru.com, इसमें मिल जाएगा। यहीं मैंने एक आर्टिकल लिखा हुआ है, मैं आपको दिखा रहा था। देखिए PSD file viewer software, इस आर्टिकल का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है, आप वहां क्लिक करके इस आर्टिकल तक आ सकते हो। और यहीं पर देखिए, आपको यहाँ क्लिक करके उस best psd file software को डाउनलोड करना होगा। तो जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे, आपके सामने एक वेबसाइट ओपन हो जाती है, वहाँ से आप इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस सॉफ्टवेयर मैंने पहले से ही अपने पास डाउनलोड कर रखा है, ये इसका सेटअप है। तो मैं इसको राइट क्लिक करके रन एडमिन पे क्लिक करता हूँ और इसका हम सेटअप करते हैं। उसके बाद हम अपनी PSD file को चेक करेंगे। तो यहाँ से मैं इसको यस कर देता हूँ और यहाँ से मैं बैक आ जाता हूँ ताकि हमारी जो PSD file है इसका हमें लाइव व्यू भी दिखाई देता रहे। तो मैं सीधा ओके वाले ऑप्शन में क्लिक करता हूँ और then next वाले ऑप्शन में क्लिक करता हूँ, I agree वाले ऑप्शन में क्लिक करना है और then next वाले ऑप्शन और then next और सीधा स्टोर वाले ऑप्शन में आपको यहाँ क्लिक कर लेना है। अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना होगा, हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ फिलहाल इसका आइकन चेंज हो चुका है। और जैसे ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होगा ऑटोमेटिकली हमें इसका थंबनेल दिख जाएगा। यहाँ से मैं नेक्स्ट वाले ऑप्शन में क्लिक करता हूँ, then finish वाले ऑप्शन में क्लिक करता हूँ। इसको यहाँ से मैं रिफ्रेश करता हूँ। अभी हमको ये थंबनेल नहीं दिखाई दिया है, तो उसका रीजन मैं आपको बता देता हूँ। पहले हम इसकी प्रॉपर्टी चेक कर लेते हैं कि कितनी इसकी प्रॉपर्टीज है। ये देखिए 132 MB इसकी प्रॉपर्टीज है। अब थंबनेल चेक करने के लिए हमको उसी सॉफ्टवेयर के अंदर जाना होगा और सेटिंग्स करनी होगी, क्योंकि वो एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो आपको साइज के हिसाब से थंबनेल दिखाता है। तो then यहाँ पे मैं राइट क्लिक करता हूँ। राइट क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने चेक थंबनेल का एक ऑप्शन आता है, आप इस पर क्लिक करें और यहाँ आप और यहाँ आपको सबसे लास्ट में एक ऑप्शन दिखाई देगा सेट थंबनेल ऑप्शन, तो आप सीधा इस पर क्लिक करिए। अभी देखिए यहाँ जो इसका थंबनेल का साइज रखा है ये हो रखा है 100 MB और जो हमारी फाइल है वो लगभग 132 MB की है। तो यहाँ से आप कितना भी MB कर सकते हैं। यहाँ से फिलहाल मैं 500 MB कर देता हूँ। 500 MB करने के बाद आपको यहाँ देखिए काफ़ी सारे फॉर्मेट मिल जाते हैं। आप इस सॉफ्टवेयर के माध्यम से किसी भी फॉर्मेट में किसी भी फॉर्मेट की फाइल देख सकते हैं। तो फिलहाल तो हम यहाँ MB की सेटिंग्स करते हैं और ओके पे क्लिक कर देते हैं। ओके पे क्लिक करने के बाद हमको यहाँ थोड़ा सा वेट करना है। इस सॉफ्टवेयर के आपको और भी फायदे देखने को मिलेंगे, वो भी मैं आपको अभी बताऊंगा। तो इसको हम यस पे क्लिक कर देते हैं और अपने फोल्डर को दोबारा ओपन कर लेते हैं। ये देखिए थंबनेल हमको यहाँ दिखाई दे गया है। हम व्यू पे जाके इसको लार्ज पे क्लिक कर देते हैं। ये देखिए अब इस सॉफ्टवेयर की एक और खासियत है वो भी मैं बता देता हूँ। अगर आप किसी PSD file को बिना ओपन करे कन्वर्ट करना चाहते हैं JPG में, तो नॉर्मल आप यहाँ क्लिक करेंगे और यहीं पर आपको सेट थंबनेल का ऑप्शन दिखाई देगा और यहीं पर देखिए आपको कन्वर्ट टू JPG का ऑप्शन दिखाई देगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये फाइल ऑटोमेटिक देखिए यहाँ JPG में कन्वर्ट हो चुकी है। तो इसको मैं यहाँ डबल क्लिक करके आपको ओपन करके भी दिखा देता हूँ। ये देखिए ये फाइल है। तो ये एक बहुत ही बेहतरीन सॉफ्टवेयर है जिसका इस्तेमाल करके आप अपनी PSD file को थंबनेल के रूप में दे सकते हो और साथ ही साथ उसे कन्वर्ट भी कर सकते हैं। इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरे इस आर्टिकल का लिंक मिल जाएगा। आप वहां क्लिक करके इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करके अपने सिस्टम में इंस्टॉल करिए और PSD file के थंबनेल के साथ साथ और भी ज़्यादा फीचर्स का इस्तेमाल करिए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने अगली वीडियो में। Thanks for watching my video.